Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट के second round counseling का शेड्यूल जारी हो चुका है। हर बार की तरह इस बार भी ये ऑफलाइन counseling है। तो सबसे पहले हम इस शेड्यूल के बारे में चर्चा करेंगे, क्या शेड्यूल रहेगा second round का, और उसके बाद में इसके rules के बारे में बात करेंगे। second round के क्या रूल होंगे, first round के क्या rules होंगे, और आपको आगे counseling कैसे प्रोसीड करनी है, आगे कहाँ कहाँ आपको पार्टिसिपेट करना है, कहाँ registration करना है, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले एक बार हम शेड्यूल देख लेते हैं इसका कि second round का क्या शेड्यूल है ऑफलाइन का। तो इसमें जिन कैंडिडेट ने पहले registration नहीं किया है वो दोबारा से फ्रेश registration कर सकते हैं। जिन्होंने पहले नहीं किया है वो फ्रेश registration कर सकते हैं। First round free exit round है, इसलिए इसमें second round में फिर से registration स्टार्ट होते हैं। जिन्होंने first round में registration कर रखा है उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है। इसमें जिन्होंने first round में registration इनकम्प्लीट किया है, जैसे पार्ट वन कंप्लीट कर दिया है, पार्ट टू नहीं किया है, या फिर registration fees डिपॉजिट नहीं की है, वो भी अपना registration कंप्लीट कर सकते हैं। जिन्होंने fees डिपॉजिट नहीं की है वो fees डिपॉजिट कर सकते हैं इसमें। तो इसकी जो registration की लास्ट डेट रहेगी वो 27 फरवरी 22 रहेगी। इसके बाद में जो एप्लीकेशन fees है, जो counseling fees है, जनरल कैटेगरी के लिए टू थाउजेंड रुपीज है। ओबीसी, एससी, एसटी, एमबीसी और जो जिनकी इनकम ढाई लाख से कम है उनकी वन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज है। वो डिपॉजिट करने की लास्ट डेट 27 फरवरी 22 शाम चार बजे तक रहेगी। यानी कि ये application form फिल करने से पहले एप्लीकेशन fees डिपॉजिट होती है, बाद में आपका application form फिल किया जाता है। तो application form की लास्ट डेट रहेगी 27 फरवरी को रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक। इसके बाद में आपको एक registration fees डिपॉजिट करनी है, जिसको अदर स्टेट में सिक्योरिटी मनी बोलते हैं। तो राजस्थान स्टेट में भी वो registration fees डिपॉजिट होती है second round counseling से पहले और first round counseling से पहले भी होती है ये। तो जनरल कैटेगरी के लिए ये टेन थाउजेंड है, बाकी जो S C, S T, O B C, M B C category के हैं उनके लिए ये फाइव थाउजेंड रुपीज है ये। इसके बाद ये डिपॉजिट करने के बाद में ये जो fees है ये government और सेमी government कॉलेज के लिए है। अगर private की कंडीशन में आप private में admission लेना चाहते हैं तो इसमें वन लाख रुपीस डिपॉजिट करना होगा। अभी ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने first round में government और सेमी government के लिए अप्लाई किया था और अभी private के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको अभी registration करना है यानी कि उनको नाइन्टी थाउजेंड रुपीज और पे करके वो private के लिए अपना registration कर सकते हैं। उसकी लास्ट डेट भी ट्वेंटी सेवन फरवरी ट्वेंटी टू रात ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट तक रखी गई है, तो वो भी अपना registration कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में जो एनआरआई कैंडिडेट होते हैं, डिफेंस कैंडिडेट होते हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट होते हैं, उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है, उसकी लिस्ट पब्लिश कर दी जाएगी 28 फरवरी 22 को। अभी जिन्होंने पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा रखा है first round के टाइम में, जो पीडब्ल्यूडी के हैं, एनआरआई के हैं, डिफेंस के हैं, उनको फिर से दोबारा से डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाने की जरूरत नहीं है। ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन उन्हीं कैंडिडेट का होगा जो फ्रेश registration करवा रहे हैं राउंड टू में। इसके बाद में जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का शेड्यूल रहेगा, यानी कि सिक्स मार्च ट्वेंटी टू को सुबह दस बजे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होंगे R U H S college dental Subhash Nagar Jaipur में। इसके बाद में seat अलॉटमेंट होगा सेवन मार्च से लेके थर्टीन मार्च ट्वेंटी टू तक, यानी कि वेबसाइट पर एक शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। वो शेड्यूल रैंक के अकॉर्डिंग शेड्यूल जारी होगा, उसमें स्लॉट होगा कि आपका किस स्लॉट में नंबर आ रहा है, किस डेट में आपकी counseling हो रही है, किस टाइम पर हो रही है। तो ये डेट वाइज एक शेड्यूल आएगा, उस शेड्यूल के मुताबिक आपको फिजिकल तौर पर जयपुर पहुंचना होगा और वहां पर second round counseling attend करनी होगी। अब मैं यहां पर आपको चलो ये तो बता देता हूं मैं, थर्ड थर्टीन मार्च ट्वेंटी टू तक आपकी counseling हो जाएगी। उसके बाद फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है आपको। फिजिकल रिपोर्टिंग सेवन से लेके सिक्सटीन मार्च ट्वेंटी टू तक करनी है। जिन कैंडिडेट को seat अलॉट हो जाती है तो उनको एसएमएस में रिपोर्टिंग करनी होती है। अब इसमें जिन कैंडिडेट ने first round में registration कर रखा है, second में registration करेंगे, उनको counseling में कैसे अटेंड होना है वो मैं आपको बता देता हूं। जिन्होंने registration कर दिया है, second round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, तो उनको वेबसाइट से अपने लॉगिन करने के बाद में एक एंट्री टिकट डाउनलोड करनी होगी। वो एंट्री टिकट डाउनलोड करने के बाद आप अपने शेड्यूल के मुताबिक, उस एंट्री टिकट में भी आपका शेड्यूल दिया होगा, उस शेड्यूल के मुताबिक आपको counseling वेन्यू पर पहुंचना होगा। वहां पर मेरिट वाइज seat अलॉट होगी। जब भी आपका नंबर आएगा, आपके रैंक के मुताबिक जितनी वैकेंट seat रहेंगी उसके अकॉर्डिंग आपको seat अलॉट की जाएगी।
अब जिन कैंडिडेट ने first round में seat ले रखी है और उनका कहीं admission हो गया है, दूसरी जगह admission हो गया है, या फिर अभी second round का रिजल्ट आने वाला है, उनका कहीं उधर कहीं किसी जगह admission हो जाएगा ऑल इंडिया के second round में, तो first round उन्होंने ज्वाइन कर रखा है राजस्थान का और वो रिजाइन करना चाहते हैं, first round की seat को रिजाइन करना चाहते हैं, तो वो फर्स्ट मार्च 22 शाम चार बजे तक first round की seat को रिजाइन कर सकते हैं। उसके बाद वो रिजाइन तभी कर पाएंगे जब उनका second round में मेरिट नंबर आएगा, मेरिट पॉइंट आएगा उनका। जैसे कि second round की counseling हो रही है और उनका जब तक नंबर नहीं आता है, जब उनका नंबर आएगा तब वो उस seat को रिजाइन कर सकते हैं। तो अगर किसी कैंडिडेट का पहले ऑल इंडिया में या कहीं भी हो जाता है, वो रिजाइन करना चाहते हैं तो वो रिजाइन कर सकते हैं। फर्स्ट मार्च 22 तक रिजाइन करके अपने डॉक्यूमेंट्स वापस ले सकते हैं। तो ये तो एक कंडीशन ये थी रिजाइन करने की। दूसरी कंडीशन ये है कि first round फिर ये एग्जिट राउंड है। अगर किसी कैंडिडेट ने first round में seat अलॉट होगी, ज्वाइन नहीं किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो second round में counseling में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। second round की counseling के लिए वो एलिजिबल हैं, किसी प्रकार की उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद जो second round की counseling होती है राजस्थान की, उसके अंदर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि आप तभी पार्टिसिपेट कर पाएंगे जब आपके पास में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे। इसके बाद राजस्थान की second round में वो कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर पाएंगे जिनके पास में डॉक्यूमेंट्स हैं। ये मैंने आपको बता दिया है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स हैं। अगर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं तो आपको जाने की आवश्यकता नहीं है, counseling में पार्ट लेने की आवश्यकता नहीं है। तो ये कंडीशन है, अ, राजस्थान के second round में। बाकी जैसे जैसे कंडीशन आती जाएंगी, जैसे जैसे कोई रूल आएगा इसके बारे में, जैसे कोई अपडेट आएगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो अगर आप भी राजस्थान के second round में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको registration करना है। ऑलरेडी registration कर चुके हैं तो जो वेबसाइट पर शेड्यूल दिया जाएगा उसके मुताबिक आपको R U H S dental में प्रेजेंट रहना है ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में, और आपको seat अलॉट हो जाती है तो उसके बाद seat अलॉटमेंट होने के बाद आपको अलॉटमेंट लेटर वहीं जारी कर दिया जाएगा। उसको लेकर के आपको एसएमएस में रिपोर्टिंग करनी है। एसएमएस में आपको बॉन्ड वगैरह की फॉर्मेलिटीज पूरी करने के बाद में कॉलेज में रिपोर्ट करनी है और फर्दर क्लास अटेंड करनी है। तो ये जानकारी मैंने आपको दे दी है। नई जानकारी के साथ नए वीडियो में मैं आपसे फिर मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।